गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं ध्रुव धनखड़, फॉर्मर SBI PO। आज आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट सेशन लाया हूँ। जैसे कि आप टाइटल से देख सकते हैं, ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बार बार प्रीलिम्स क्लियर कर लेते हैं बट Mains में आके स्टक हो जाते हैं, फंस जाते हैं, कभी भी क्लियर नहीं कर पाते हैं। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है, एक आ, बड़ी समस्या है जिसका सोल्यूशन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ढूंढ रहे हैं। तो इसके रिगार्डिंग मेरे क्या ओपिनियंस है, क्या क्या मेरे सजेशंस हैं, मैं सारी डिटेल में आपको बताऊंगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अब आज का सेशन स्टार्ट करें उससे पहले जितने भी नए स्टूडेंट्स चैनल से जुड़े हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप चैनल से सब्सक्राइब करके रखिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कीजिए, जिससे जब भी कोई नया सेशन या नया वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आएँ तो उसका डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, उसी समय मिल जाए और आप जल्दी से देख लें, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन पे आ जाते हैं। जैसे कि टाइटल से आपको पता है, टारगेट है हमारा Mains के। सर बेसिकली हम ये जानना चाहते हैं कि Mains के लिए कैसे प्रिपरेशन की जाए। अब इस पे जो मैं अपने रेगुलर स्टूडेंट्स को सजेशंस देता हूँ वही सारे सजेशंस आप लोगों को भी दिए जाएंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट होते हैं क्वालिटीज़ के साथ। थोड़ा सा अजीब शायद आपको लगे कि सर क्वालिटीज़ पेपर में, देखिए Mains और प्री जो है एक दूसरे से काफ़ी अलग है। ऑल्दो सिलेबस वही रहता है, उसमें थोड़ा हाई लेवल होता है, बट जो चीज़ें चेंज होती है वो क्वालिटी वाइज रहती है। जैसे प्री में जो स्किल सेट चाहिए और Mains में जो स्किल सेट चाहिए वो थोड़े से अलग हो जाते हैं एक दूसरे से। कारण Mains आपका एक बड़ा पेपर रहता है, पेपर का लेवल भी ज़्यादा रहता है, सेलेक्टिव आप अटेम्प्ट्स करते हैं, सारे अटेम्प्ट करने भी नहीं चाहिए और कर भी नहीं पाते हैं आप लोग। और प्री में क्या रहता है, टाइम कम रहता है, लेवल ईजी रहता है और जल्दी जल्दी सारे के सारे अटेम्प्ट करने रहते हैं। तो दोनों में क्वालिटीज़ में डिफरेंस आ जाता है। तो मैं प्री की बात नहीं करूंगा, Mains की बात करेंगे क्वालिटीज़ की। सबसे पहली चीज़ है लंबी सिटिंग, लॉन्ग स्टडी सिटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको बहुत ही छोटी सी चीज़ लग रही है, पर ये चीज़ें बहुत काम आती है जब आप पेपर देने जाते हैं, क्योंकि आपका जो Mains का पेपर है इतना लंबा पेपर रहता है कि उसके लिए एक मेंटल कंडीशनिंग होना बहुत ज़रूरी है। मतलब कि हमारा दिमाग ही कहीं थक ना जाए, कहीं टाइम ज़्यादा होने के कारण, लंबे समय तक यूज़ करने के कारण कहीं एफिशिएंसी कम ना हो जाए। तो इसके लिए हमें पहले से कंडीशन करके रखना है, प्रिपेयर करके रखना है दिमाग को अपने, कि इतनी लंबी लंबी सिटिंग हम कर सकें, ठीक है। दूसरी चीज़ रहती है पेशेंस। पेशेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। ये आपको ऐसा लगता है कि सर ये क्या बातें बता रहे हो, पर ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी क्वालिटीज़ आपके अंदर होगी तो आपके लिए Mains Clear करना ईजियर हो जाएगा काफ़ी। अब पेशेंस क्यों चाहिए ये आप सभी को पता है यार। अब बड़े क्वेश्चंस रहते हैं, लंबे समय तक हमें कोशिश करनी पड़ती है और क्वेश्चंस के अंदर भी ऐसी सिचुएशंस आती है जब ऐसा लगता है कि यार कुछ चीज़ बन ही नहीं पा रही क्या, उस टाइम वो पेशेंस की बहुत ज़रूरत है। एक लंबे जो सॉल्व करने की जो सिटिंग है उसकी बहुत ज़रूरत है, तो उसमें पेशेंस बहुत रिक्वायर्ड रहता है। ऐसा नहीं बीच में हम फ्रस्ट्रेट हो जाए, सॉल्व नहीं हो रहा तो डिमोटिवेट हो जाए, तो पेशेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये दो क्वालिटीज़ जो है मुझे ऐसा लगता है Mains में बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। अब नेक्स्ट पॉइंट आप लोगों के लिए आता है कि कैसे शुरुआत करें, कहाँ से शुरुआत करें, क्या सोर्सेज रहे और कितना टाइम दिया जाए। तो सबसे पहले तो हम टाइम टेबल के अंदर कैसे Mains की प्रिपरेशन फिट की जाए या कैसे सेट की जाए ये देखते हैं। अब आप लोगों ने करंटली टाइम टेबल जो बना रखा हो वो प्रीडोमिनेंटली अभी प्री के लिए चल रहा होगा, जहां तक मुझे लगता है, अ, क्योंकि अभी तक कोई नोटिफिकेशन भी नहीं रिलीज हुआ है। कैलेंडर ऑल्दो आ चुका है पर IBPS के एग्जाम में टाइम है, तो आप अभी प्री के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे पूरी तरीके से। अब हमें टाइम टेबल में क्या करना है, आप जितने भी बच्चे देख रहे हैं उनसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि उन्होंने प्री बहुत बार क्लियर कर रखा है, बट Mains में प्रॉब्लम आती है। इसका मतलब प्री की तैयारी आपकी काफी अच्छी हो चुकी है, जो बेसिक कंसेप्ट्स रहते हैं सिलेबस के डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के वो आपके क्लियर है, बट वो आप हाई लेवल पे इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे या सर्टेन सिचुएशंस में बहुत ज़्यादा समय लग रहा हो, या फिर सर जब तक पहुंच पा रहे हैं तब तक थक जा रहे हैं या फिर हार मान रहे हैं, तो ये सिचुएशंस रहती है। तो टाइम टेबल में कहाँ सेट किया जाए इसे, देखिए मैं आप लोगों को कहूँगा 50-50 डिस्ट्रीब्यूशन आप लोगों का रहना चाहिए प्री और Mains के लिए। मैं ये सब स्टूडेंट्स के लिए नहीं कह रहा हूँ, फिर से मैं अपने आप को रिपीट करूँ, ये वो स्टूडेंट्स हैं जो स्पेसिफिकली प्री बहुत बार क्लियर कर देते हैं बट Mains में आके ही प्रॉब्लम होती है। तो 50-50 का आप डिस्ट्रीब्यूशन दोगे यहाँ, और जो भी आप टाइम सेट करो ना Mains के कंटेंट के लिए फॉर रीजनिंग, क्वांट्स या इवन इंग्लिश, वो थोड़ा बड़ा ड्यूरेशन सेट करना, ये नहीं एक घंटा डेढ़ घंटा नहीं, उससे थोड़ा सा ज़्यादा, दो घंटा ढाई घंटे की सिटिंग आप बिठाओ तब मजा आएगा। अच्छे से दिमाग भी तैयार होगा आपका, वो फोकस भी बनेगा कि लंबे टाइम तक आप फोकस कर पाओगे, वो पेशेंस की जो क्वालिटीज है वो भी डेवलप होगी धीरे धीरे करके। देखिए जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि चार दिन करने से सर रिजल्ट मिल जाएगा, या आपको आने वाले कई महीनों करना है तब आपको पॉजिटिव रिजल्ट, ठीक है। तो टाइम टेबल में मैं कहूंगा 50-50 डिस्ट्रीब्यूशन आप रखिएगा। जब ऐसा हो जाए कि सर नोटिफिकेशन आ चुका है, जैसे let's say SBI clerk का नोटिफिकेशन आ गया, सर एग्जाम है हमारा 28 मई को, 28 मई को एग्जाम है, तो उससे महीने भर पहले, उससे महीने भर पहले आप प्री की, प्री पे जो, जो ड्यूरेशन है वो थोड़ा बढ़ा दीजिएगा। यहाँ पर भी Mains को जीरो मत कीजिएगा, जीरो तब कीजिएगा जब छः सात दिन बचे हों तब, नहीं तो उस टाइम भी Mains को चलने दीजिएगा, पर जो ज़्यादा समय आप किसको देंगे, प्री को उस समय देंगे, पर वो तो प्री से महीने भर या 20-25 दिन पहले की कहानी है, अभी हमें 50-50 पे ही चलना है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, सोर्स। सर कहाँ से पढ़ें ये तो बताइए, ये सारी चीज़ें आपने बता दी, पर सोर्स कहाँ है, कहाँ पर क्वेश्चंस हैं, कौन से क्वेश्चंस हैं, कितने करने हैं, ये सारी बातें। तो सबसे पहले सोर्स में प्रैक्टिस के लिए पहली चीज मैं बताऊंगा हमारी Playlist.
हाईली रिकमेंडेड है मेरे लिए, मेरे तरफ से नहीं, ऑलरेडी जो बहुत सारे सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनकी तरफ से, उनको जो पूरे चैनल में जो सबसे अच्छे दो कंटेंट लगे हैं, एक तो ग्रूम 2.0 की सीरीज बहुत अच्छा रिकमेंड करते हैं, एक Reasoning For Mains की ये जो प्लेलिस्ट है जो आप लोगों को भी कंप्लीट करना स्टार्ट करना पड़ेगा, reasoning for mains, then quants for mains, ये दोनों प्लेलिस्ट आपको यहाँ से प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। और सिर्फ प्रैक्टिस नहीं है, यहाँ पर हमने डिटेल में सारे क्वेश्चंस को समझाया कि कैसे सॉल्व करना चाहिए, कैसे वो मेथोडोलॉजी डेवलप की जाए जिससे कि क्वेश्चन सॉल्व हो सके। एक तो सीधा मैंने बता दिया, अब सर ये सोचे कैसे ये तो बताया नहीं, ये सारी चीजें भी बताई गई है Reasoning For Mains और Quants For Mains. ये पिछले साल के स्टूडेंट जो इस साल जो रिक्रूटमेंट अभी ऑलमोस्ट कंप्लीट पे, उन सभी एग्जाम्स के लिए ये हमने सीरीज स्टार्ट की थी, तो इसमें प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। अब करंटली क्या चल रहा है उसके बारे में एंड में हम बात करेंगे। इसके अलावा एक अच्छी सी टेस्ट सीरीज आप खरीद सकते हैं, आपको जो भी सही लगे। बाकी एक नया सजेशन भी है मेरे पास आप लोगों के लिए, गाइडली जो हमारे पुराने स्पॉन्सर रहे हैं आप उनका कोर्स खरीद सकते हैं। शायद ये ऑफर तो तेरह तारीख को एंड हो चुका है, बट इनका जो Mains का जो बंडल PDF Course है इसको आप चेकआउट कर सकते हैं जो Mains के लिए स्पेशली तैयारी कर रहे हैं। और अगर आपको ऐसा लगे नहीं सर प्री का भी साथ में मिल जाए तो थोड़ा रेट भी कम हो जाए, प्री का भी कंटेंट मिल जाएगा, तो इनका प्री प्लस Mains का भी कॉम्बो मिल जाएगा। इनकी जो लिंक्स है ना वो सारे लिंक्स मैंने नीचे दे रखे हैं, तो यहाँ से भी आप अगर Mains Mains पे करते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा, जैसे मेरी क्लास में मैं जनरली चार सेट्स के अराउंड करवाता हूँ, तो यहाँ से भी अगर आप चार सेट्स निकाल लोगे ना तो सफिशिएंट बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, तो इसको आप सोर्स को एज ए प्रैक्टिस की तरह लेना चाहें और तो बिल्कुल ले सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक्स मिलेंगे, कोड आप यूज कर लीजिएगा। चैनल का नेम है virtuous, हाँ जी ये मत भूलिएगा। अगर आपको ट्वेंटी ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट चाहिए तो उसके लिए virtuous आप कोड यूज कर सकते हैं। ठीक है, देन अगली बात करते हैं हम रिगार्डिंग कि सर Current Affairs जो जनरल अवेयरनेस सेक्शन रहता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है दोस्तों। आप बहुत इसमें ढील बरतते हैं, लीनियंट रहते हैं कि कोई नहीं प्री के बाद कर लेंगे आराम से लगातार पढ़ पढ़ के, नहीं होता तब तक। जिस डिटेल में चाहिए हमें पढ़ाई वो प्री के साथ ही स्टार्ट हो पाती है। और AffairsCloud का जो एनुअल सब्सक्रिप्शन है हाईली हाईली रिकमेंडेड है। सभी लोग जो सेलेक्टेड भी है नॉन सेलेक्टेड भी बोलते हैं कि सर हम बाकी टॉपिक वगैरह कहीं रह गए होंगे, बाकी जनरल अवेयरनेस की अगर जितनी तैयारी अच्छे से करेंगे उतना बढ़िया मार्क्स ला सकते हैं अगर इसे अच्छे से फॉलो किया जाए। तो इसके लिए भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इनके ऐप का नाम मैं बता देता हूँ, AffairsCloud का ही ऐप है, CareersCloud के नाम से, CareersCloud के नाम से आप सर्च कर सकते हैं। बाकी इसके लिए भी जो लिंक है नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप टेंशन मत कीजिएगा, जाके सीधा आप क्लिक कीजिएगा। और कोड मत भूलिएगा, कोड यूज करेंगे virtuous, जिससे कि टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाए। इसका टोटल जो पेमेंट आप लोगों का बनेगा चार सौ एक रुपये का बनेगा, फोर हंड्रेड वन रुपीज़ में। अब क्या क्या चीज़ें आ रही है ये भी तो देखिए, daily PDF, weekly PDF, monthly PDF, इसके साथ साथ एग्जाम से पहले एग्जाम PDF, पॉकेट PDF जो आपको रिवीजन में हेल्प करेगी, क्विजेज हैं, जो आपको चेक करने में हेल्प करेगा, एक अच्छा इंटरेस्ट भी बनाता है, डिफरेंट क्विजेज आप अटेंड करते हो, एक इंटरेस्ट भी बनता है सब्जेक्ट में, और साथ साथ चेक भी हो जाता है कि यार जो पढ़ा था याद है भी या नहीं। ठीक है, तो ये मेरी तरफ से Current Affairs के लिए हाईली सजेस्टेड रहेगा। और टाइम मैं बता देता हूँ प्री के साथ साथ, अभी प्री की जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके साथ साथ इसकी भी प्रिपरेशन होनी चाहिए। तो Mains की Mains की प्रिपरेशन के बारे में बात जब हम करते हैं तो जनरल अवेयरनेस हमेशा सबसे ऊपर रहना चाहिए, क्योंकि कारण इसका मैं ये बता रहा हूँ कि जैसे कि कोई एक स्टूडेंट ले लीजिए, वो जनरल अवेयरनेस में अच्छा है, बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया से प्रिपरेशन की है, वो एक मार्क्स जो इस Mains के पेपर में लाएगा, और वही बच्चा अगर रीजनिंग में अच्छा है अच्छे मार्क्स लाएगा वो, पर वो उतने अच्छे नहीं ला सकता क्योंकि लेवल बहुत ज़्यादा हाई रहता है, एक टाइम कंस्ट्रेंट रहता है। Current Affairs या जनरल अवेयरनेस के सेक्शन में कभी भी टाइम कंस्ट्रेंट नहीं रहता, तो आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। रीजनिंग में वो कंस्ट्रेंट लग जाता है क्योंकि क्वेश्चंस बड़े होते हैं, हैवी क्वेश्चंस रहते हैं, हाई लेवल रहता है, तो सॉल्व करने में भी अगर सॉल्व करते भी जाओ तो बहुत ज़्यादा अटेम्प्ट नहीं हो पाता। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है जनरल अवेयरनेस का। बाकी जो फाइनल जो सजेशन रहेगा वो सबसे इंपॉर्टेंट सजेशन है M3 course 2021। अब ये कोर्स क्या है सर, ये क्या नई चीज़ है? ये नई नहीं है दोस्तों, ये पुरानी ही है, काफ़ी समय से मैं बताता रहा हूँ कि जैसे दो हज़ार टू थाउजेंड ट्वेंटी वालों के लिए जो कोर्सेस Mains के जो स्टार्ट किए थे वो कंप्लीट हो गए, कंक्लूड हो जाएंगे। उसके कुछ ही दिनों बाद हम 2021 को प्लान करेंगे और इस बार कुछ लंबा प्लान करेंगे, बहुत लंबा कोर्स चलेगा, तभी इसका नाम मेगा मैराथन Mains कोर्स है। क्योंकि ये एग्जाम का, ये जो कोर्स है ये कब तक चलेगा? Till the final exam, till the final mains exam. आपके 2021 के रिक्रूटमेंट में फाइनल जो Mains एग्जाम होगा तब तक ये चलेगा। तो मान के चलिए एटलीस्ट 7-8 महीने लगातार चलने वाला है ये कोर्स, और इसमें डिटेल में हम तैयारी करेंगे। थोड़े से फीचर्स मैं इसके बारे में बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ कि 18 मार्च को ये कोर्स स्टार्ट होगा, यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। यहाँ पर सारे सब्जेक्ट्स नहीं, क्वांट्स और रीजनिंग आप लोगों के लिए कवर करवाएंगे for all the bank and insurance exams. ठीक है, बाकी अदर डिटेल्स जो मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा, सबसे पहले टाइमिंग है। आ, अगर आप टाइमिंग जानना चाहते हैं, क्वांट्स का टाइम रहेगा शाम को छः बज के पंद्रह मिनट। उसी तरीके से रीजनिंग का जो टाइम रहेगा वो रहेगा आपका ग्यारह बज के तीस मिनट सुबह, eleven thirty M in the morning, और क्वांट्स का शाम को six fifteen P M in the evening. ठीक है, ये दोनों सब्जेक्ट्स के लिए बहुत अच्छे से तैयारी करवाई जाएगी। एक प्रैक्टिस कोर्स रहेगा, बट स्टिल इसमें कुछ एक दो फीचर्स हम ऐड करेंगे, जैसे कि हर वीक आपको एक टॉपिक क्लास लेंगे। जैसे कि वीक वन रहा, वीक वन में मंडे टू सैटरडे आपकी क्लासेस चलेंगी। ठीक है, जिसमें से एक दिन ऐसा होगा, जैसे मान लीजिए let's say Wednesday ले लेते हैं, वेडनेसडे को किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे ही मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा और उसी के कंसेप्ट्स पे हम काम करेंगे और बाकी चीज़ों पे। जैसे मान लेते हैं इनपुट आउटपुट मैंने वीक वन में वेडनेसडे को ही करवा दिया।
तो इसी तरह से हर वीक में एक टॉपिक भी लेंगे और साथ में एक मिक्स प्रैक्टिस कोर्स रखेंगे, एक मिक्स प्रैक्टिस सेशंस रखेंगे, जिससे कि यार किसी एक चीज़ पे आप ज़्यादा टाइम तक रहते हैं ना तो बाकी चीज़ों से टच चला जाता है, तो वो चीज़ हम नहीं चाहते। ऑलरेडी Pre Clear कर रहे हो तो कंसेप्ट तो सर्टेन लेवल पे क्लियर है ही, तो वो चीज़ें हमें करने की ज़रूरत नहीं। मिक्स प्रैक्टिस करेंगे, बीच बीच में से एक टॉपिक की क्लास भी रख लेंगे हर वीक में एक, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स थी। एक और चीज़, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई टेंशन की बात नहीं, अपने चैनल पे यहीं पर ही स्टार्ट होगा ये कोर्स। और ये मेरा फाइनल सजेशन था Mains की प्रिपरेशन के लिए। तो तीन चीज़ें मैंने आपको बता दी है। एम थ्री कोर्स जो अठारह मार्च से स्टार्ट होगा, दूसरा जनरल अवेयरनेस या Current Affairs की प्रिपरेशन के लिए CareersCloud का एनुअल सब्सक्रिप्शन, लिंक्स वगैरह सब डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए अगर आपको करना है, Playlist के अलावा भी और प्रैक्टिस जो करनी भी चाहिए, अगर ज़रूरत हो तो आप गाइडली का ये जो बंडल PDF कोर्स है वो परचेज कर सकते हैं, उसके भी लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और सबसे पहली चीज़ जो मैंने बताई थी, हमारी जो Playlist है उसको कंप्लीट करना आप लोगों के लिए मस्ट है, Reasoning for Mains and Quants for Mains. तो ये मेरे कुछ सजेशन थे, जो जो चीज़ें मेरे दिमाग में आई वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब आपका अगर मन करे, अगर आपको अच्छी लगी कि मे बी यार मुझे लग रहा है शायद इससे फ़ायदा हो जाए, तो ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा। एक हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते नहीं, ये कई महीनों, कम से कम दो से तीन महीने तो इसको लगातार आप कीजिए। फिर रिजल्ट अगर रिजल्ट जो आपको मिलने लगेगा ही लगेगा, अगर आप सिंसियरली करेंगे तो आगे फिर मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप कंटिन्यू कर लोगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session, take care.